Hello friends, welcome you all. आज मैं आपके लिए जो वीडियो लेकर आ रहा हूँ, देखिए बात करने वाले हैं अगेन chemical सेक्टर के एक स्टॉक की। देखिए chemical स्टॉक के सेक्टर के बहुत सारे स्टॉक्स हम आपके लिए लेके आते हैं, कभी कुछ बड़े-बड़े स्टॉक्स तो कुछ छोटे-छोटे स्टॉक्स, बहुत सारी डिटेल में हम चर्चाएँ करते हैं इनके ऊपर। लेकिन आपको मैं बार-बार बताता हूं कि chemical सेक्टर जो है वो बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है और उसका इंपॉर्टेंट एक रीजन है, क्योंकि इस केमिकल्स का वाइड एरिया ऑफ एप्लीकेशन, मतलब मल्टीपल इंडस्ट्रीज में यूज, ये अपने आप में जो आप ये सेंटेंस देख रहे हो ना, ये अपने आप में एक मैं कहूंगा डाइवर्सिफिकेशन है। आप देखते हो chemical का यूज, आप एफएमसीजी की बात करो, फूड्स की बात करो, अलग-अलग सेगमेंट में आप देखो केमिकल्स का हर जगह यूज है। फिर आपका एग्रोकेमिकल का आता है, फिर आपका इंसेक्ट एग्रोकेमिकल की बात करते हो तो इंसेक्टिसाइड, पेस्टिसाइड, हर्बिसाइड, बहुत सारी चीजें आ जाती है। और आगे जाते हो देखिए फर्टिलाइजर सेगमेंट में आ जाता है। फिर और आगे जाते हो डिफेंस में जाते हो तो एक्सप्लोजिव्स के लिए क्या चाहिए, वहां पे भी chemical चाहिए। तो हर जगह पे chemical की रिक्वायरमेंट होती है। मतलब आप सुबह उठे हो तो वहां से लेके मैं कहूंगा रात को सो, आपको कई जगह पे आपको chemical stocks की कंपनीज देखने को मिलेंगी। जो भी प्रोडक्ट्स आप यूज करते हो उन सब में कुछ ना कुछ का जो है इंग्रेडिएंट यूज होगा। सुबह उठे आपने ब्रश किया उसको देखो, साबुन को देखो, उसके बाद मैं कहूंगा झाड़ू पोछा लगता है उसको देखो, और आगे जाते रहोगे तो हर जगह पे भी बर्तन धोने होते हो उसमें देखो। जैसे कल हमने गैलेक्सी सर्फेक्टेंट की भी बात करी थी। चलिए आज एक, एक हिडन स्टॉक की बात करेंगे, डिटेल में समझने की कोशिश करेंगे। और आगे बढ़ने से पहले मैं आपको बता दूं, अगर आपने अब तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर लें, जिससे आपको नोटिफिकेशन आती रहेगी। और प्राइस एक्शन के लिए ऑलरेडी हमने आपके लिए सीरीज स्टार्ट करके रखी हुई है, इसको देखें, समझें, सीखें, प्रैक्टिस करें। इस सीरीज में आपको मैं फिर से कहूंगा कि देखिए टिप्स या रिकमेंडेशन के पीछे भागने की कोई जरूरत नहीं है। यहाँ पे चीजें जो डिसीजन मेकिंग है ना उसको मजबूत करना है, और डिसीजन मेकिंग मजबूत कैसे होगी, प्रैक्टिस से। तो द रेगुलर एक्सरसाइज, जैसे भी मंथ एंड गया तो मंथ एंड वाली एक्सरसाइज आपके लिए इंपॉर्टेंट हो जाती है। How to filter stock, scan stock और इजी करना है आपको और आसान करना है तो ये आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। Weekend exercise, month end exercise और डे एंड एक्सरसाइजेस बहुत इंपॉर्टेंट है। डीप करेक्शन आफ्टर मोमेंटम की भी रिसेंटली हमने चर्चा की थी, लेकिन आज जिस स्टॉक की बात करने वाले हैं जरा देखिए, बहुत ही छोटा स्टॉक है, बहुत ही छोटा स्टॉक, और नाम इसका आईवीपी। नाम क्या है? आईवीपी। अगर मार्केट कैपिटलाइजेशन देखोगे आपको क्या यार बहुत ही छोटा है, लेकिन अगर इस स्टॉक को देखिए, पहले ये टाटा ग्रुप का पार्ट था, अब ये अलाना ग्रुप का पार्ट है, अलाना ग्रुप। और अब ये कंपनी का डिटेल अगर आप देखोगे, आप ग्रोथ देखो, नंबर्स देखो, कभी 150 करोड़ देखिए, 160, 170, 270 इस तरीके से रेवेन्यू जनरेट करता था। आज की डेट में 500-600 करोड़ के पार है रेवेन्यू का नंबर। और नंबर्स यहाँ अच्छे हैं तो प्रॉफिटेबिलिटी भी आपको देखने को मिल रही है। तो नंबर्स यहाँ अच्छे हैं, यहाँ प्रॉफिटेबिलिटी अच्छी देखने को मिल रही है, लेकिन स्टॉक अभी बहुत छोटा है।
मैं बहुत छोटा है, लेकिन जब बहुत छोटा है तो हमारी नज़रों में क्यों आया उसको समझेंगे, देखने की समझने की कोशिश करेंगे डिटेल में। और उससे पहले जो हम आपको कहते हैं बेसिक प्राइस एक्शन के ऊपर बहुत ध्यान देना है। देखिए प्राइस साइकिल की हम बात करते हैं, बड़े टाइम फ्रेम ही नहीं, अगर मैं आपको छोटे टाइम फ्रेम का भी एग्जांपल दूं तो आप प्राइस साइकिल को समझोगे, सीखोगे और बहुत अच्छे से इसका यूज कर सकते हैं। देखिए ये ज़्यादा पुराना नहीं, आज की डेट का ही निफ्टी का एक चार्ट है, बहुत इंपॉर्टेंट ये चार्ट आप देख सकते हो यहाँ पे निफ्टी के चार्ट को, और किस तरीके से पाँच मिनट पे बियरिश साइकिल स्टार्ट होती है। पाँच मिनट में जब बियरिश साइकिल स्टार्ट होती है तो यहाँ पे कॉल ऑप्शन में देखिए बियरिश साइकिल स्टार्ट होती है, किस तरीके से आपको मूवमेंट देखने को मिलता है, अमेजिंग मूवमेंट है। और उसके बाद देखिए बिल्कुल फॉल आपको देखने को मिला सब कुछ, उसके बाद कोई नहीं, सब कुछ उसी उसी फ्लो में रहा पूरे दिन के अंदर। प्राइस थोड़ा ऊपर गया, थोड़ा नीचे गया, लेकिन क्या है बियरिश साइकिल है। तो ये एक इंट्राडे का कॉन्सेप्ट आपके सामने। लेकिन हम जनरली जब बात करते हैं बड़े टाइम फ्रेम्स की बात करते हैं तो आप देखिए यहाँ पे तो बड़े टाइम फ्रेम्स की जब भी बात करते हैं, चाहे छोटा टाइम फ्रेम हो या बड़ा टाइम फ्रेम, तो इंटरडे में हम पाँच मिनट की साइकिल को देखते हैं। और अगर आप स्कैल्पिंग मोड में जाना चाहते हो तो एक मिनट का टाइम फ्रेम आप देखते हो, पंद्रह मिनट की साइकिल को आप समझ सकते हो जब एक दो दिन के लिए आप देख रहे हो चीज़ों को। तो आप यही देखिए, अभी आईवीएफ के स्टॉक को हम देख रहे हैं, क्यों रडार में लेके आए, और ये वीकली का चार्ट है। मैं आपको बार बार कहता हूँ कि जब बड़े टाइम फ्रेम की साइकिल देखिए, पिछली साइकिल जब स्टार्ट हुई थी ये प्राइस का लेवल कौन सा था, फोर्टी, और कहाँ तक ये रैली गई थी देखिए 220 के लेवल तक। और अगर मैं कहूँ वापस बियरिश साइकिल आप देख सकते हो कहाँ पे गई, तो बढ़िया रैली थी कि नहीं थी अगर यहाँ पे भी बुलिश टू बियरिश साइकिल देखिए। लेकिन उसके बाद देखिए जब बियरिश साइकिल स्टार्ट हो जाती है, मैं आपको बार बार कहता हूँ कि भाई बियरिश साइकिल स्टार्ट हो चुकी है, अब दूरी बनाना बढ़िया है, क्योंकि बियरिश साइकिल में चीजें बहुत रिस्की हो जाती है। तो इसीलिए हम आपको बार बार कहते हैं कि भाई कभी भी अगर एंट्री लेनी है तो बुलिश साइकिल में ले। अगर बुलिश साइकिल में वो होल्डिंग पीरियड भी अगर टाइम लग भी रहा है तब भी आपको पता है भाई बुलिश साइकिल है। बियरिश साइकिल में तो एक तो प्राइस गिरने का रिस्क रहता है और ऊपर से टाइम कितना लग जाए ये भी नहीं पता। आप देखिए अब ये एक पॉजिटिव साइकिल ऑलरेडी स्टार्टेड है, लेकिन मुझे काफी अच्छा ये आईवीपी का स्टॉक इसीलिए दिख रहा है क्योंकि यहाँ पे स्ट्रक्चर ब्रेक होता है और देखिए जहां से रैली आती है वहीं पे बैलेंसिंग होती है, ठीक है। फिर से एक बड़ी रैली आती है, फिर से एक इंपॉर्टेंट लेवल पार होता है और फिर से बैलेंसिंग होती है। देखिए अभी क्या है, ये स्टॉक भागा नहीं है, ये बैलेंसिंग कर रहा है। और इस बैलेंसिंग के साथ साथ अगर देखो तसल्ली से तो कुछ वॉल्यूम भी बड़े बन रहे हैं बैलेंसिंग के साथ साथ। और कभी भी अगर ये वॉल्यूम यहाँ से ब्रेक होता है तो ये बैलेंसिंग वाला एक्ट जो बना है, जो कि 2000 मैं कहूँगा 22 से लेके 24 तक दो साल तक ये बैलेंसिंग कर रहा है, तो ऐसा लग रहा है कि कुछ बड़ा तो नहीं हो रहा है इस बैलेंसिंग के साथ, क्योंकि छोटा स्टॉक है। लेकिन जब भी छोटा स्टॉक होता है मैं आपको बार बार कहता हूं कि वहां पे रिस्क को कैसे मैनेज किया जाए। छोटे स्टॉक का सबसे खतरनाक जो ड्रॉबैक होता है वो ये लगता है कि जब वो अपर सर्किट लगने लग जाते हैं तो फिर हाथ नहीं आता, जब वो लोअर सर्किट लगने लग जाता है तो निकाल नहीं पाते। ये सबसे जो है जबरदस्त वाला मैं कहूंगा ड्रॉबैक छोटे स्टॉक में होता है निकलना। इसको कहते हैं लिक्विडिटी। क्या कहते हैं इसको? लिक्विडिटी, कि मतलब आप निकल नहीं पा रहे हो इजीली और आप एंटर नहीं कर पा रहे हो इजीली, तो ये छोटे स्टॉक का ड्रॉबैक है, आप देख सकते हो यहाँ पे। मतलब ज्यादा वॉल्यूम वहां पे ट्रेडिंग के नहीं है क्योंकि 100 करोड़ 200 करोड़ का मार्केट कैपिटलाइजेशन है, इजीली मैनिपुलेट वहां पे वो हो सकता है। इसीलिए ऐसे स्टॉक्स में आसमानों पे एंटर करना सबसे रिस्की होता है। आसमानों से मेरा मतलब है जैसे यहाँ पे साइकिल स्टार्ट हुई 44 45 का लेवल पर आपने एंटर कर लिया, लेकिन जब आप एंटर करते हो इन लेवल पे 160 170, जब 200 एसएमए से काफी दूर जा चुका है तब एंट्री करते हो तो कितना रिस्क होता है। बियरिश साइकिल में एंटर करते हो तो देखिए 180 से कहाँ गया देख सकते हो ना आप। तो ये इंपॉर्टेंट पार्ट है। तो अभी हम डेली पे भी एक बुलिश साइकिल के अंदर है और ऐसे स्टॉक में जैसे मैंने आपको कहा कि पोजीशन साइज को हिसाब से रखना होता है। क्यों? क्योंकि भाई यहाँ पे पोजीशन साइज उसी हिसाब से जिस हिसाब से आपका रिस्क है। क्योंकि यहाँ पे अगर मान लो मैंने 180 के अंदर, देखिए ये छोटी-छोटी बातें जरूर है लेकिन बहुत ध्यान देने वाली बात है रिस्क मैनेजमेंट की जब भी बात करते हैं। मान लो मैंने 180 पे एंट्री ले ली और मेरा स्टॉप लॉस था 140 का, ठीक है, 40 पॉइंट का। मुझे ये भी बफर जोन में रखना पड़ेगा कि भाई ये अगर मैं एग्जिट नहीं कर पाया तो कुछ दिन और अगर ये लोअर सर्किट मारे तो मैं निकल पाऊँ, तो इसलिए पोजीशन का साइज उस हिसाब से मैनेज करना है। तो ये इंपॉर्टेंट पार्ट है। और अब यहाँ से रैली आती है स्टॉक में, देखिए ऑलरेडी बुलिश बियरिश साइकिल में था, वापस बुलिश साइकिल में एक पॉजिटिविटी ऐसे टाइम पे, और साथ में नंबर्स मैंने आपको इसलिए दिखाया। देखिए नंबर्स में कोई कमी नहीं, रेवेन्यू प्रॉफिटेबिलिटी स्टार्टिंग में लॉसेज, यहाँ पे यहाँ पे लॉस था, स्टार्टिंग में बढ़ी थी चीजें, फिर यहाँ पे झटका लगा, अब वापसी आपको देखने को मिल रही है। ये फाउंड्री chemical का स्टॉक है। अब फाउंड्री chemical बहुत सारे लोग जानते नहीं होंगे, ये बहुत इंपॉर्टेंट फाउंड्री chemical, देखिए अलग-अलग टाइप के chemical होते हैं, फाउंड्री chemical, फुटवेयर, एडहेसिव में भी है ये, एडहेसिव यानी कि चिपकाने वाली चीजें, और ये बहुत इंपॉर्टेंट स्टॉक, छोटा स्टॉक जरूर है लेकिन ग्रोथ वाला स्टॉक देखने को मिल रहा है। वाइंड अप करता हूं वीडियो को, आप शेयर कीजिए, लाइक कीजिए, प्राइस एक्शन सीखते रहिए, प्रैक्टिस करते रहिए। प्रैक्टिस बहुत इंपॉर्टेंट है और प्रैक्टिस के लिए आपके सामने ऑलरेडी चीजें शेयर्ड है, प्रैक्टिस कीजिए एंड कमेंट के थ्रू हमें भी मोटिवेट करते रहें। Thank you, thank you for watching the video.